अध्याय पंद्रह, अव्यय इनडिक्लाइनेबल वर्ड्स। देखिए, पढ़िए और समझिए। क, राधा प्रतिदिन मंदिर जाती है। वह प्रतिदिन फूल माला चढ़ाती है। ख, पिताजी घर के बाहर खड़े हैं, माताजी रसोई के बाहर हैं। ग, अनु और कनु बाजार जाएँ, अनु या कनु बाजार जाएँ। ऊपर के वाक्यों में प्रतिदिन से क्रिया की विशेषता का, के बाहर से दो संज्ञाओं के आपसी संबंध का तथा और या से दो संज्ञाओं को जोड़ने का पता चल रहा है। वाक्यों के बदल जाने पर इनके रूप में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। हम यदि इसी के अन्य वाक्य भी बनाएँगे तब भी ये शब्द ऐसे ही रहेंगे। कभी न परिवर्तित होने वाले ऐसे शब्द ही अव्यय या अविकारी कहलाते हैं। इन पर लिंग, वचन, कारक और काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं, जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के कारण कोई विकार परिवर्तन नहीं होता, वे अव्यय अथवा avikari shabd कहलाते हैं। अव्यय शब्दों के भेद, काइंड्स ऑफ इनडिक्लाइनेबल वर्ड्स। अव्यय अविकारी शब्दों के पाँच भेद होते हैं। एक, क्रिया विशेषण। दो, संबंध बोधक। तीन, समुच्चय बोधक। चार, विस्मयादि बोधक। पाँच, निपात। एक, क्रिया विशेषण एडवर्ब। क्रिया की विशेषता बताने वाले अव्यय शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं, जैसे कम, धीरे, ज्यादा, बाहर, परसों, यहाँ, उतना, अचानक आदि। क्रिया विशेषण के भेद, काइंड्स ऑफ एडवर्ब। क्रिया विशेषण के निम्नलिखित चार भेद होते हैं। एक, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। क्रिया के होने अथवा करने के स्थान का बोध कराने वाले क्रिया विशेषण शब्द स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं, जैसे मेरे सामने बैठ जाओ, हिरन उधर बैठा है, हरियाली चारों ओर फैली है। इन वाक्यों में प्रयुक्त रंगीन शब्द सामने, उधर, चारों ओर क्रिया होने के स्थान का बोध करा रहे हैं, अतः ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण हैं। कुछ अन्य उदाहरण, यहाँ, वहाँ, ऊपर, नीचे, भीतर, आसपास, इधर-उधर, समीप आदि। स्थानवाचक क्रिया विशेषण की पहचान करने के लिए क्रिया के साथ कहाँ लगाकर प्रश्न करते हैं। उस प्रश्न का जो उत्तर आता है वही स्थानवाचक क्रिया विशेषण होता है, जैसे हिरण कहाँ बैठा था? उधर। हरियाली कहाँ फैली है? चारों ओर। दो, कालवाचक क्रिया विशेषण। क्रिया के होने अथवा करने के समय काल का बोध कराने वाले अव्यय शब्द कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे, नेहा अभी अभी आई है, आज दिन भर वर्षा होती रही। इन वाक्यों में प्रयुक्त रंगीन शब्द अभी अभी दिन भर क्रिया होने के समय काल का बोध करा रहे हैं, अतः ये कालवाचक क्रिया विशेषण हैं। कुछ अन्य उदाहरण, कल, आज, अब, जब, प्रतिदिन, सदैव, निरंतर, सुबह, शाम, देखते देखते आदि। कालवाचक क्रिया विशेषण की पहचान करने के लिए क्रिया के साथ कब लगाकर प्रश्न करते हैं। उस प्रश्न का जो उत्तर आता है वही कालवाचक क्रिया विशेषण होता है। जैसे, नेहा कब आई? अभी अभी। आज वर्षा कब होती रही? दिन भर। तीन, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। जिन क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया के होने की रीति अथवा ढंग का बोध होता है, वे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे, मेरा उससे परिचय धीरे धीरे हुआ। सभी फल हाथों हाथ बिक गए। इन वाक्यों में प्रयुक्त रंगीन शब्द धीरे धीरे हाथों हाथ क्रिया के होने की रीति अथवा ढंग का बोध करा रहे हैं, अतः ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण हैं। कुछ अन्य उदाहरण, तेज, शीघ्र, अचानक, भली भांति, सहसा, फटाफट, मुस्कुराकर, अक्सर आदि। रीतिवाचक क्रिया विशेषण की पहचान करने के लिए क्रिया के साथ कैसे लगाकर प्रश्न करते हैं। उस प्रश्न का जो उत्तर आता है वही रीतिवाचक क्रिया विशेषण होता है। जैसे, उससे कैसे परिचय हुआ? धीरे धीरे। सभी फल कैसे बिक गए? हाथों हाथ। चार, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। जिन क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया के परिमाण अथवा मात्रा से संबंधित विशेषता का बोध होता है, उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे, नमन बहुत हंसता है, आज मैं कुछ ज्यादा खा गया था। इन वाक्यों में प्रयुक्त रंगीन शब्द बहुत, ज्यादा क्रिया के परिमाण अथवा मात्रा का बोध करा रहे हैं, अतः ये परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हैं। कुछ अन्य उदाहरण, खूब, तनिक, कुछ, कॉफी, पर्याप्त, केवल, थोड़ा, बहुत, अल्प आदि। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण की पहचान करने के लिए क्रिया के साथ कितना, कितनी लगाकर प्रश्न करते हैं। उस प्रश्न का जो उत्तर आता है वही परिमाणवाचक क्रिया विशेषण होता है। जैसे, नमन कितना हंसता है? बहुत। मैंने कितना खाया? ज़्यादा। विशेषण और क्रिया विशेषण में अंतर। विशेषण और क्रिया विशेषण दोनों ही शब्दों की विशेषता का बोध कराने के लिए प्रयोग होते हैं। अंतर यह है कि विशेषण शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं, जबकि क्रिया विशेषण शब्द क्रिया शब्दों की विशेषता बताते हैं। अनेक शब्द ऐसे भी हैं जो विशेषण तथा क्रिया विशेषण दोनों ही रूपों में प्रयोग होते हैं। अतः प्रयोग के आधार पर ही यह निर्णय करना चाहिए कि अमुक शब्द विशेषण है अथवा क्रिया विशेषण, जैसे विशेषण, क्रिया विशेषण। मुझे मीठा सेब बहुत पसंद है। वह बहुत मीठा गाती है। वह एक अच्छी लड़की है। वह मुझे अच्छी लगती है। परिमाणवाचक विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में अंतर। जो विशेषण शब्द किसी वस्तु के परिमाण अथवा माप तौल का बोध कराते हैं, वे परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं, जबकि क्रिया की परिमाण संबंधी विशेषता प्रकट करने वाले शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं, जैसे परिमाणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। वहाँ बहुत भीड़ जमा है। मैं आज बहुत चला। तुम काफ़ी शहद ले आए। काफ़ी बोल चुके, अब चुप हो जाओ। आओ दोहराएँ। जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन, पुरुष, कारक के कारण कोई विकार, परिवर्तन नहीं होता, वे avikari shabd कहलाते हैं। अविकारी शब्दों के पाँच भेद होते हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक तथा निपात। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्रिया विशेषणों की पहचान के लिए क्रिया के साथ कब, कहाँ, कितना, कितनी, कैसे लगाकर प्रश्न करते हैं। दो, समुच्चय बोधक कंजंक्शन। निम्नलिखित अनुच्छेद को पढ़िए और समझिए। नेहा और जय दोनों सगे भाई बहन हैं। दोनों मन लगाकर पढ़ रहे हैं ताकि कक्षा में प्रथम आ सकें। दोनों का दिमाग इतना तेज चलता है मानो कंप्यूटर। उपर्युक्त अनुच्छेद में प्रयुक्त रंगीन शब्द और ताकि मानो दो शब्दों, वाक्यों तथा वाक्यांशों को जोड़ने का कार्य कर रहे हैं। इस तरह के विभिन्न शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्यांशों को जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक कहलाते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं, जो अव्यय शब्द दो शब्दों, दो वाक्यों अथवा वाक्यांशों को जोड़ने का कार्य करते हैं, वे समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। कुछ अन्य समुच्चय बोधक अथवा, तथा, किंतु, परंतु, या, यद्यपि, तथापि, बल्कि, इसलिए, मगर, कि, जो कि आदि। समुच्चय बोधक के भेद काइंड्स ऑफ़ कंजंक्शन समुच्चय बोधक के दो भेद होते हैं। एक, समानाधिकरण समुच्चय बोधक। दो, व्यधिकरण समुच्चय बोधक। एक, समानाधिकरण समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक शब्द समान स्तर के शब्दों, वाक्यांशों अथवा वाक्यों को परस्पर जोड़ते हैं, उन्हें समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे, रावण और विभीषण भाई भाई थे। पायल ने बहुत परिश्रम किया, परंतु सफल न हुई। इन वाक्यों में और, परंतु समानाधिकरण समुच्चय बोधक हैं। ये दो समान स्तर के वाक्यों अथवा शब्दों को जोड़ने का कार्य कर रहे हैं। समानाधिकरण समुच्चय बोधक के भेद। समानाधिकरण समुच्चय बोधक के चार भेद होते हैं। क, संयोजक, ख, विरोधक, ग, विकल्पक, घ, परिणाम सूचक। क, संयोजक। जो शब्द समान स्तर के दो शब्दों, वाक्यों अथवा उपवाक्यों को जोड़ने का कार्य करते हैं, वे शब्द संयोजक समानाधिकरण कहलाते हैं, जैसे और, तथा, एवं, व आदि। उदाहरण, रमन बाज़ार गया और फल लाया। सूरदास तथा तुलसीदास हिंदी के महान कवि थे। इन वाक्यों में और तथा संयोजक समानाधिकरण शब्द हैं। ख, विरोधक। विरोधी बातों, कथनों और उपवाक्यों को जोड़ने वाले शब्द विरोधक समानाधिकरण कहलाते हैं, जैसे परंतु, किंतु, लेकिन, मगर, पर, बल्कि आदि। उदाहरण, अमन तो आ गया, परंतु चंदन नहीं आया। आकाश में काले बादल छाए हैं, लेकिन वर्षा नहीं हो रही है। इन वाक्यों में परंतु, लेकिन विरोधक समानाधिकरण शब्द हैं। ग, विकल्पक। दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्यांशों के मध्य विकल्प और विभाजन का बोध कराने वाले शब्द विकल्पक समानाधिकरण कहलाते हैं, जैसे या, अथवा, अन्यथा, वरना आदि। उदाहरण, लता अथवा आशा ही बाज़ार जाएगी। यह कैमरा आपका है या उदित का? इन वाक्यों में अथवा या विकल्पक समानाधिकरण शब्द हैं। घ, परिणाम सूचक। जो समुच्चय बोधक पहले वाक्य के परिणाम की सूचना दूसरे वाक्य में देते हैं, वे शब्द परिणाम सूचक समानाधिकरण कहलाते हैं, जैसे नहीं तो, फलस्वरूप, इसलिए, अतः आदि। उदाहरण, वह बीमार है इसलिए तेज नहीं चल सकता। जल्दी चलो नहीं तो देर हो जाएगी।
इन वाक्यों में इसलिए नहीं तो परिणाम सूचक समानाधिकरण है। दो, व्यधिकरण समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक शब्द एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्यों को प्रधान उपवाक्य से जोड़ते हैं, उन्हें व्यधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे, यदि तुम परिश्रम करते तो अवश्य उत्तीर्ण होते। काजल तेज़ी से दौड़ी ताकि ट्रेन पकड़ सके। इन वाक्यों में यदि, तो, ताकि व्यधिकरण समुच्चय बोधक हैं। ये आश्रित उपवाक्यों को प्रधान उपवाक्य से जोड़ रहे हैं। व्यधिकरण समुच्चय बोधक के भेद। व्यधिकरण समुच्चय बोधक के भी चार भेद होते हैं। क, कारण सूचक। ख, संकेतवाचक। ग, उद्देश्य सूचक। घ, स्वरूप सूचक। क, कारण सूचक समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्यांशों को जोड़कर मुख्य वाक्य का कारण प्रकट करें, उन्हें कारण सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे क्योंकि, ताकि, चूंकि, कि, इसलिए आदि। उदाहरण, वह स्कूल नहीं आ सकी क्योंकि उसकी मम्मी बीमार थी। खिड़की खोल दो ताकि रोशनी आ सके। इन वाक्यों में क्योंकि, ताकि कारण सूचक शब्द हैं। ख, संकेतवाचक समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक दो शब्दों, वाक्यों या वाक्यांशों को संकेत के द्वारा जोड़ने का कार्य करते हैं, उन्हें संकेत सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे जो, तो, यदि, तो, यद्यपि, तथापि आदि। उदाहरण, यदि वह मेरे घर आता तो मैं उसके साथ चला जाता। यद्यपि वह निर्धन है तथापि ईमानदार है। इन वाक्यों में यदि, तो, तथापि संकेत सूचक शब्द हैं। ग, उद्देश्य सूचक समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक आश्रित उपवाक्य से पूर्व आकर प्रधान उपवाक्य का उद्देश्य स्पष्ट करता है, उसे उद्देश्य सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे ताकि, जिससे कि, इसलिए, कि आदि। उदाहरण, प्रतिदिन व्यायाम करो ताकि स्वस्थ रहो। भगवान का ध्यान करना चाहिए जिससे कि मन शांत रहे। इन वाक्यों में ताकि, जिससे कि उद्देश्य सूचक शब्द हैं। घ, स्वरूप सूचक समुच्चय बोधक। जिन समुच्चय बोधकों का प्रयोग प्रधान उपवाक्य के अर्थ को अधिक स्पष्ट करने के लिए किया जाता है, उन्हें स्वरूप सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे अर्थात, मानो, जो, यानी आदि। उदाहरण, राधा की सुंदरता मानो सुख का सागर है। रावण को दशानन अर्थात दस सिर वाला कहते हैं। इन वाक्यों में मानो अर्थात स्वरूप सूचक शब्द हैं। आओ दोहराएँ। दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्यांशों को जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक कहलाते हैं। समुच्चय बोधक के दो भेद होते हैं, समानाधिकरण समुच्चय बोधक, व्यधिकरण समुच्चय बोधक। समानाधिकरण समुच्चय बोधक के चार भेद होते हैं, संयोजक, विरोधक, विकल्पक, परिणाम सूचक। व्यधिकरण समुच्चय बोधक के चार भेद होते हैं, कारण सूचक, संकेत सूचक, उद्देश्य सूचक, स्वरूप सूचक। तीन, संबंध बोधक प्रिपोजिशन। जो अव्यय avikari shabd संज्ञा अथवा सर्वनाम के बाद लगकर उनका संबंध वाक्य के दूसरे संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ बताते हैं, वे संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। उदाहरण, मेरा स्कूल मंदिर के सामने है। रोहन के सिवाय मेरा कौन है? पेड़ के पीछे चोर खड़ा था। मैं पूजा के लिए फूल लाया हूँ। संबंध बोधक अव्ययों की पहचान। संबंध बोधक अव्ययों का प्रयोग हमेशा परसर्ग या कारकीय विभक्ति का, के, की आदि के साथ ही होता है, अन्यथा ये संज्ञा, विशेषण या क्रिया विशेषण बन जाते हैं। ध्यान दीजिए, संबंध बोधक के बिना वाक्य का अर्थ स्पष्ट नहीं होता। क्रिया विशेषण की तरह ही ये भी काल, स्थान या दिशा का ज्ञान कराते हैं। संबंध बोधक के भेद, काइंड्स ऑफ प्रीपोजिशन। संबंध बोधक अव्यय के भेद तीन आधारों पर किए जा सकते हैं। एक, प्रयोग के आधार पर। दो, व्युत्पत्ति के आधार पर। तीन, अर्थ के आधार पर। एक, प्रयोग के आधार पर संबंध बोधक के भेद। प्रयोग के आधार पर संबंध बोधक के दो भेद होते हैं। क, परसर्ग युक्त संबंध बोधक। इन संबंध बोधक शब्दों के साथ विभक्ति चिन्ह लगे होते हैं और इनका प्रयोग संज्ञा के बाद होता है, जैसे घी के बिना, स्कूल के पास, डर के मारे, छत के ऊपर आदि। ख, परसर्ग रहित संबंध बोधक। इन संबंध बोधकों के साथ विभक्ति चिन्ह परसर्ग नहीं लगते हैं। ये भी संज्ञा शब्दों के बाद ही आते हैं, जैसे दो दिन पहले, सेना सहित, पीठ पीछे, चम्मच भर आदि। दो, व्युत्पत्ति के आधार पर संबंध बोधक के भेद। व्युत्पत्ति के आधार पर संबंध बोधक के दो भेद होते हैं। क, मूल संबंध बोधक। कुछ शब्द मूल रूप में ही संबंध बोधक होते हैं, जैसे तक, बिना, समेत, भर आदि। ख, यौगिक संबंध बोधक। कुछ संबंध बोधक की रचना प्रत्यय या परसर्ग लगाकर की जाती है, जैसे के जमा पास, के पास, के जमा आगे, के आगे, किनारा जमा ए, किनारे। अर्थ के आधार पर संबंध बोधक के भेद। अर्थ के आधार पर संबंध बोधक अनेक प्रकार के होते हैं, जो इस प्रकार है। कालवाचक, से पहले, के बाद, के आगे, के पश्चात, के उपरांत, के पूर्व आदि। स्थानवाचक, के ऊपर, के नीचे, के बाहर, के भीतर, के बीच, से दूर आदि। दिशावाचक, की तरफ़, की ओर, के चारों ओर, के आसपास, के समीप, के पार आदि। सहचरवाचक, के संग, के साथ, के सहित, के समेत, के सहचर आदि। विरोधवाचक, के प्रतिकूल, के विरुद्ध, के उल्टे, के खिलाफ आदि। समतावाचक, के समान, की तरह, की भांति, के अनुरूप, के जैसा आदि। साधनवाचक, के द्वारा, के कारण, के ज़रिए, के सहारे, के हाथ, के माध्यम आदि। अतिरिक्तावाचक, के अलावा, के बिना, के अतिरिक्त, के सिवाय आदि। विषय सूचक के नाम, के विषय आदि। संग्रहवाचक, पर्यंत, तक, भर आदि। उद्देश्यवाचक, के हेतु, के निमित्त, की खातिर, के लिए आदि। कारण सूचक के मारे, के लिए, के कारण आदि। क्रिया विशेषण और संबंध बोधक में अंतर। हिंदी में कुछ शब्दों का प्रयोग क्रिया विशेषण तथा संबंध बोधक दोनों ही रूपों में होता है, किंतु प्रयोग की दृष्टि से इनका अंतर जानना आवश्यक है। यदि इनका प्रयोग क्रिया की विशेषता बताने के लिए होता है, तब ये शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। लेकिन जब इनका प्रयोग संज्ञा अथवा सर्वनाम का एक दूसरे से संबंध बताने के लिए होता है, तब ये शब्द संबंध बोधक कहलाते हैं, जैसे शब्द क्रिया विशेषण के रूप में, संबंध बोधक के रूप में। भीतर, वह भीतर चला गया, वह घर के भीतर चला गया। पहले, मैं पहले आया था। जय से पहले हमारा पहुँचना ज़रूरी है। आओ दोहराएँ। जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम के बाद आकर उनका संबंध वाक्य के अन्य संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ बताते हैं, वे संबंध बोधक कहलाते हैं। संबंध बोधक शब्दों से पूर्व प्रायः कोई न कोई परसर्ग अथवा विभक्ति अवश्य लगी होती है। चार, विस्मयादि बोधक इंटरजेक्शन। जो अव्यय शब्द हर्ष, शोक, घृणा, भय, आश्चर्य आदि मनोभावों को प्रकट करते हैं, वे विस्मयादि बोधक अव्यय कहलाते हैं, जैसे हट, छी, जीते रहो, बाप रे, ए ए, धत आदि। याद रखिए, विस्मयादि बोधक अव्ययों का प्रयोग सदा वाक्य के आरंभ में किया जाता है। इनका संबंध वाक्य से नहीं होता, ये केवल मनोभाव प्रकट करते हैं। विस्मयादि बोधक शब्दों के बाद सदैव विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग होता है। विस्मयादि बोधक के भेद काइंड्स ऑफ़ इंटरजेक्शन विभिन्न मनोभावों के आधार पर विस्मयादि बोधक के अनेक भेद होते हैं। एक, चेतावनी बोधक, हटो, बचो, सावधान, खबरदार, होशियार आदि। दो, स्वीकृति बोधक, हाँ, ठीक अच्छा बहुत अच्छा जी जी हाँ आदि। तीन, आशीर्वाद बोधक, शाबाश, जीते रहो, दीर्घायु हो, सुखी रहो आदि। चार, संबोधन बोधक, अरे, अजी, सुनो, ओ, ए, हे आदि। पाँच, विस्मय बोधक, अरे, क्या, हैं, ओह, ए, सच आदि। छह, हर्ष बोधक, आहा, वाह, धन्य, खूब, शाबाश आदि। सात, शोक बोधक, उफ, आह, हाय, त्राही त्राही, हाय राम आदि। आठ, तिरस्कार बोधक, हट, धिक, चुप, छी, धत आदि। नौ, अनुमोदन बोधक, हाँ हाँ हाँ, ठीक, अच्छा आदि। दस, क्रोध बोधक, धत, चुप, ओए, अबे आदि। कभी कभी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया आदि शब्दों का प्रयोग भी विस्मयादि बोधक अव्यय के रूप में होता है, जैसे संज्ञा, शिव शिव, हरे राम, हे भगवान, बाप रे आदि। बाप रे, इतनी भीड़। सर्वनाम, कौन, क्या, आप आदि। क्या दादाजी आए हैं? विशेषण, अच्छा, ठीक, सुंदर, बहुत अच्छे आदि। सुंदर, क्या बढ़िया लेख है। क्रिया, चुप, आ गए, हट आदि। हट, बीच में मत बोल। क्रिया विशेषण, कहाँ, दूर दूर आदि। दूर दूर, मेरे पास मत आना। आओ दोहराएँ। मनोभावों का बोध कराने वाले शब्द विस्मयादि बोधक कहलाते हैं। कभी-कभी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया आदि शब्दों का प्रयोग भी विस्मयादि बोधक अव्यय के रूप में किया जाता है। निपात निपात। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और समझिए। मुझे ही यह काम करना पड़ेगा। उसने तो मुझे देखा भर है। सुबह तक ठीक हो जाएगा। उपर्युक्त वाक्यों में प्रयुक्त रंगीन शब्द ही, तो, तक ऐसे अव्यय हैं जो किसी शब्द के बाद लगकर उसके अर्थ पर विशेष बल दे रहे हैं। व्याकरण में ऐसे शब्द निपात कहलाते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं, ऐसे अव्यय जो किसी शब्द के बाद लगकर उसके अर्थ पर विशेष बल देते हैं, निपात कहलाते हैं। कुछ महत्वपूर्ण निपात एवं उनके प्रयोग। ही, आपको ही जाना होगा। भर, हम तो उससे मिले भर हैं। भी, तुम भी चलो तो अच्छा रहेगा। तो मुझे बोलने तो दो, मैं सब बता दूँगा। याद रखिए, निपात, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण अथवा क्रिया विशेषण के साथ जुड़कर वाक्य के अर्थ को प्रभावित करते हैं। आओ दोहराएँ। जो अव्यय किसी शब्द के बाद लगकर उसके अर्थ पर विशेष बल देते हैं, उन्हें निपात कहते हैं।